देश में इस समय मौसम में उतार चड़हाफ का दोर जारी है। कहीं भीशट गर्मी से लोग परिशान हैं तो कहीं पर बारिश के बाद मौसम सुहाना बना हुआ है। इस बीश मौसम विभाग ने दिल्ली समेट कई राज्यों में बारिश के साथ आंधी दोफान का लग चारी किया है। में बारिश का नुमान लगाया जा रहा है। हालगे कुछ राज्यों में तेस बारिश का नुमान हैं। इसलिए मौसम विभाग ने किसी भी तरीके की परस्तित्यों से निपटने के लिए उन राज्यों को अगहा किया है। जहाँ मौसम बदलने माला है मौसम विभाग के मताबिक लगातार गर्म हवा और बड़े हुए ताप्मान के दीच कुछ इलाकों बारिश की संभावनाएं बन रखे है मौसम विभाग के कहती है कि उत्तर परशीम के हिमालियन ब्रीजर में कम दबाव के शेत्र बन रही है इन कम दबाव के शेत्र की बनिये से कुछ लाकों में सैक्लॉनिक सर्कुलेशन की परस्तित्या भी पैदा हो रही है इसमें हर्याना, पंजाब, चंडिगट के साथ, हिमाचल प्रदेश, समीर, जम्मु कश्मीर और लद्दा के कुछ हिस्से शाम है विज्ञानिकों की मुताबिक अगले 12 घंटों के भीतर कम दबाव के शेत्र से बनी हुई साइकलोनिक सर्कुलेशन की परस्तित्यों से बारिश होगी इस तरीके का मौसम अगले तीन दिनों तक बने रहने का अनुमान लगाया जा रहा है मौसम विभाग के अनुमान के मुताबिक जम्मु कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्राखन के उपरी हिस्सों में अगले 12 घंटे के अंदर ना सिर्फ 23 बारिश होगी बलकि उपरी इलाकों पर बर्फ बारी का भी अनुमान है जबकि जम्मु कश्मीर और लट्दा के कुछ हिस्सों में 23 गरज के साथ आंधी तूफान आने का भी अनुमान है जो कि अगले कुछ घंटे में कम दबाव वाले लाकों में बदले ही मौसम की परस्तियों के चलते दिखना शुरू हो जाएगा इसके अलावा मैदानी और हिमाले लाकों में 50 से 70 किलो मिजट पर दिखंटे के रफतार से हबाओं के चलने का ध्यानुमान जटाया गया है इस बटन पर क्लिक करके आपको इसके बारे में साधा जानकारी मिल जाएगे तो देश और दुन्या की तमाम बड़ी खंडों कुले हैं आप बड़ी रही हमारी साथ देखते रही नेशन